जी हां दोस्तों, जैसा ही अरुण जेटली के मैदान पर दूसरा कांटेदार टी ट्वेंटी महामुकाबला समाप्त हुई तो माननीय टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर कुछ ही देर के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए बांग्लादेश के विरुद्ध तीसरा सुपरहिट टी ट्वेंटी महामुकाबला के लिए Team India में अचानक कर दिए तीन महत्वपूर्ण बड़े बदलाव। तो ऐसे में दोस्तों दूसरे टी ट्वेंटी मुकाबला में बुरी तरह से फ्लॉप साबित रहे तीन घातक खिलाड़ियों को टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर बाहर का रास्ता दिखाते हुए अब बांग्लादेश के विरुद्ध तीसरा यानी अंतिम सुपरहिट टी ट्वेंटी महामुकाबला के लिए भारतीय टीमों में अचानक तगड़ी वापसी करा दिए तीन धुरंधर भूखे शेरों को। जी हां दोस्तों, टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर उन खतरनाक खिलाड़ियों की अब वापसी करा दिए हैं जो तीसरे यानी आखिरी महामुकाबला के लिए अपनी विस्फोटक बल्लेबाजी तो वही घातक गेंदबाजी से काफी बेहतरीन प्रदर्शन करते हुए नजर आने वाले हैं। तो दोस्तों ऐसे में जिसे देख बांग्लादेशी टीमों के सबसे बेहतरीन विकेटकीपर बल्लेबाज जाकिर अली तो वहीं तंजीद हसन जैसे बल्लेबाजों को तो पहले ही पसीने छूटने लगे। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में साथ ही साथ यह भी बताएंगे कि टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर बांग्लादेशी टीमों को तीसरे यानी आखिरी टी ट्वेंटी महामुकाबले में बुरी तरह से कुचलने के लिए कौन-कौन से तीन विस्फोटक शेरों की वापसी कराई है। जबकि दोस्तों तीसरा टी ट्वेंटी का महामुकाबला कब, कहां और कितने बजे से किस खूबसूरती क्रिकेट ग्राउंड पर खेला जाना है, तो वहीं अंत में एक नजर वहां की पिच रिपोर्ट पर भी डालेंगे, जिससे आपको पता चल जाएगा कि तीसरे टी ट्वेंटी के महामुकाबले में पिच बल्लेबाज या गेंदबाजों के किस फेवर में जाते हुए नजर आएंगे। इसीलिए दोस्तों यह वीडियो तीसरे यानी आखिरी टी ट्वेंटी महामुकाबला के नजरिया से काफी ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो दोस्तों आप इस बेहतरीन वीडियो को अंत तक जरूर से जरूर देखें, क्योंकि दोस्तों हमारे इस शानदार वीडियो से पूरी महत्वपूर्ण जानकारी आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों अब चलिए आपकी कीमती समय को ना गवाते हुए सीधा वीडियो की ओर। तो ऐसे में दोस्तों सबसे पहले आपको जानकारी दे दूं, भारत और बांग्लादेश के बीच आखिरी टी ट्वेंटी का महामुकाबला बारह अक्टूबर को Rajiv Gandhi international cricket stadium Hyderabad में खेला जाना है। तो वहीं अंतिम मुकाबले का भी शुरुआती समय सात बजे से ही रखा गया है। तो दोस्तों अब चलिए एक नजर डालते हैं राजीव गांधी मैदान की पिच रिपोर्ट के ऊपर, क्योंकि दोस्तों आखिरी यानी तीसरा टी ट्वेंटी का मुकाबला दोनों टीमों के लिए आगामी टी ट्वेंटी विश्व कप दो हज़ार छब्बीस के नजरिए से काफी ही ज्यादा अहम होने वाले हैं। तो ऐसे में राजीव गांधी मैदान की पिच रिपोर्ट की अगर बात करूं तो वहां की पिच आमतौर पर बल्लेबाजों के ही फेवर में अब तक रहे हैं, क्योंकि दोस्तों यहां पर कोई भी टीम के द्वारा दो सौ से अधिक रन बनाना काफी ही ज्यादा आसान हो जाता है, जिसके चलते बल्लेबाजों यहां पर काफी रन भी बनाते हैं। हालांकि तेज गेंदबाजों को इस पिच पर शुरुआती ओवरों में थोड़ी सिम के साथ स्विंग मिलती है, जिस वजह से यहां पर शुरुआती ओवरों में रन उतना नहीं बनते हैं। लेकिन खेल जैसे जैसे आगे की ओर बढ़ता है तो यहां पर रन बनना बेहद ही आसान हो जाता है। दोस्तों ऐसे में अगर देखा जाए तो राजीव गांधी की पिच दोनों ही टीमों के बल्लेबाजों के ही फेवर में जाते हुए नजर आ रहे हैं। लेकिन दोस्तों यहां की खास बात यह है कि यहां पर जो भी टीम पहले टॉस जीतते हैं तो वह पहले क्षेत्र रक्षण करने के लिए ही मैदान पर उतरते हैं। तो I hope दोस्तों आप अच्छे से जान चुके होंगे कि बांग्लादेश के खिलाफ तीसरा कांटेदार टी ट्वेंटी का महामुकाबला कब, कहां और कितने बजे से खेला जाएगा। तो ऐसे में दोस्तों अब चलिए जानते हैं बांग्लादेश के खिलाफ तीसरा सुपरहिट टी ट्वेंटी मुकाबला के लिए टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर किस तरह से फाइनल भारतीय टीम घोषित किए है। तो वहीं टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर तीसरे टी ट्वेंटी महामुकाबला के लिए सलामी जोड़ी के तौर पर विस्फोटक बल्लेबाज अभिषेक शर्मा, तो वहीं विकेटकीपर बल्लेबाजी संजू सैमसंग को फिर से एक बार मैदान पर उतारेंगे। तो वहीं नंबर एक को लेकर बात करूं तो विकेटकीपर बल्लेबाज संजू सैमसंग इस फॉर्मेट मुकाबला के लिए बेहद ही प्रतिभाशाली खिलाड़ी के तौर पर जाने जाते हैं, क्योंकि दोस्तों संजू सैमसंग जब भी बल्लेबाजी करने के लिए मैदान पर उतरते हैं तो चौके और छक्कों की बदौलत पारी की बेहतरीन आगाज करते हुए दिखाई देते हैं। जी हां दोस्तों, जैसा कि आप बीते हुए बांग्लादेश के खिलाफ मुकाबले में देख ही चुके होंगे कि संजू सैमसंग किस धुआंधार अंदाज से पारी की दमदार शुरुआत करने के लिए जाने जाते हैं। तो वहीं संजू सैमसन पहले टी ट्वेंटी मुकाबलों में शानदार उनतीस रनों की महत्वपूर्ण इनिंग खेले थे। जबकि दोस्तों आपको बता दूं, संजू सैमसंग एक शानदार विकेट कीपिंग भी करते हुए नजर आते हैं। तो वहीं संजू सैमसंग विकेट के पीछे भी अपनी प्रतिभा को दिखाते हुए अब तक लगातार अच्छे प्रदर्शन करते आ रहे हैं। जबकि दोस्तों इस युवा विकेटकीपर बल्लेबाज का बेहतरीन आंकड़ा आईपीएल जैसे मैचों में काफी लाजवाब का देखने को मिलता है। इसीलिए दोस्तों अब आने वाले तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए वह काफी प्रैक्टिस भी कर रहे हैं। तो अब उम्मीद जरूर होगा कि संजू सैमसंग बांग्लादेश के खिलाफ तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले में बेहतरीन बल्लेबाजी और विकेट कीपिंग से शानदार प्रदर्शन का नजारा दिखाएं। तो वहीं तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए नंबर दो पर सलामी बल्लेबाज अभिषेक शर्मा की अगर बात करूं तो धुआंधार बल्लेबाज अभिषेक शर्मा का खेलने का तरीका बिल्कुल अन्य खिलाड़ियों से अलग दिखता है, क्योंकि दोस्तों अभिषेक शर्मा जब भी मैदान पर मौजूद होते हैं तो अच्छे अच्छे गेंदबाजों के ऊपर उनका बल्लेबाजी काफी जबरदस्त देखने को मिलता है। जहां अभिषेक शर्मा की तूफानी बल्लेबाज का नजारा आप तो पहले ही देख चुके होंगे, लेकिन बांग्लादेश के खिलाफ पहले मुकाबले में वह रन आउट के चलते उस मुकाम तक नहीं पहुंच पाए थे। लेकिन टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर एक बार फिर से तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए अभिषेक शर्मा को नंबर दो पर ही रखा है। जबकि दोस्तों team selector Ajit Agarkar number तीन पर तीसरे टी ट्वेंटी मैचों के लिए कप्तान सूर्या कुमार यादव को ही मौका दिए है। तो ऐसे में दोस्तों कप्तान सूर्या की अगर बात करूं तो वह टी ट्वेंटी मुकाबला के लिए एक बेहद ही खतरनाक बल्लेबाज माने जाते हैं, क्योंकि दोस्तों सूर्य कुमार यादव जब मैदान में बल्लेबाजी करने के लिए आते हैं तो चाहे कोई भी टीम क्यों ना हो, उसके खिलाफ मैदान के चारों ओर शानदार गगनचुंबी छक्के और चौकों की बरसात करते हुए नजर आते हैं। इसीलिए दोस्तों टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर अब तीसरे टी ट्वेंटी मैचों के लिए कप्तान सूर्या कुमार यादव को नंबर तीन पर रखा। तो वहीं तीसरे टी ट्वेंटी के लिए चौथे नंबर को लेकर अगर बात करूं तो तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबलों में नंबर तीन के स्थान पर नीतीश रेड्डी जैसे घातक ऑलराउंडर को ही मौका दिया गया है, क्योंकि दोस्तों नीतीश रेड्डी बांग्लादेश के खिलाफ पहले सुपरहिट टी ट्वेंटी मुकाबले में शानदार डेब्यू के साथ जबरदस्त प्रदर्शन किए थे। तो वही उस मुकाबले में नीतीश रेड्डी काफी लय में भी दिख रहे थे। जबकि दोस्तों आपको बता दूं, नीतीश रेड्डी अपने बल्लेबाजी के साथ साथ काफी ही ज्यादा आक्रामक गेंदबाजी करने के लिए भी जाने जाते हैं। इसलिए दोस्तों टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर तीसरे टी ट्वेंटी मैचों के लिए नंबर चार पर नीतीश रेड्डी को ही रखा है। तो वही नंबर पांच पर तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर हार्दिक पांड्या जैसे दिग्गज ऑलराउंडर खिलाड़ियों को ही मैदान पर उतारेंगे, क्योंकि दोस्तों हार्दिक पांड्या टी ट्वेंटी फॉर्मेट मुकाबला के नजरिए से एक शानदार खिलाड़ी माने जाते हैं। तो वही हार्दिक पांड्या की जबरदस्त प्रदर्शन आप तो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में अच्छे से देख ही चुके होंगे। तो वहीं बांग्लादेश के खिलाफ हार्दिक पांड्या पहले मैचों में बांग्लादेशी गेंदबाजों को ध्वस्त करते हुए नब्बाद उनतालीस रनों की ताबड़तोड़ तूफानी पारी खेला था। तो वहीं उस दौरान हार्दिक पांड्या के बल्ले से कुछ अद्भुत शॉट भी निकले थे। इसलिए दोस्तों एक बार फिर से हार्दिक पांड्या को नंबर पांच के स्थान पर तीसरे सुपरहिट टी ट्वेंटी के लिए मौका दिया गया है, जबकि तीसरे टी ट्वेंटी के लिए अजीत आगरकर नंबर छह पर तिलक वर्मा जैसे विस्फोटक बल्लेबाजों को रखा है, क्योंकि दोस्तों तिलक वर्मा बुरी से बुरी परिस्थितियों में आकर बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं। तो वहीं तिलक वर्मा की टी ट्वेंटी मैचों की अगर बात करूं तो वह Team India के लिए साल दो हज़ार तेईस से लेकर अब तक सत्रह टी ट्वेंटी मैचों में पार्टिसिपेट कर चुके हैं, जहां एक सौ चवालीस दशमलव सत्तानवे की स्ट्राइक रेट से कुल तीन सौ सत्तासी रन ठोके हैं। तो ऐसे में दोस्तों तिलक वर्मा की परफॉर्मेंस अब तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबला में किस अंदाज तक जाता है, यह तो काफी देखने वाली बात होगा। तो ऐसे में दोस्तों अब नंबर सात पर तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबले के लिए विस्फोटक युवा मैच फिनिशर रिंकू सिंह को मौका दिया गया है, क्योंकि दोस्तों टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान यह भी पुष्टि कर दिए थे कि रिंकू सिंह तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबला के लिए मैदान में खेलते हुए नजर आने वाले हैं। तो वही रिंकू सिंह की टी ट्वेंटी मैचों की परफॉर्मेंस की अगर बात करूं तो रिंकू सिंह शानदार लास्ट के ओवरों में आकर दो सौ पचास से भी अधिक स्ट्राइक रेट से बल्लेबाजी करने के लिए जाने जाते हैं, जबकि उसकी विस्फोटक बल्लेबाजी से कई बड़े बड़े शॉट देखने को भी मिलता है। इसीलिए दोस्तों टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर बांग्लादेश के विरुद्ध तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबला के लिए नंबर सात पर रिंकू सिंह को ही मौका दिए है, जबकि नंबर आठ पर तीसरे मुकाबले के लिए वॉशिंगटन सुंदर को ही मौका दिया गया है। जी हां दोस्तों, अनुभवी ऑलराउंडर अक्षर पटेल की अनुपस्थिति में वॉशिंगटन सुंदर का प्रदर्शन बांग्लादेश के खिलाफ काफी ही शानदार अब तक रहा है। तो वही वॉशिंगटन सुंदर की अगर बात करूं तो वह अपनी शानदार स्पिन गेंदबाजी और बल्लेबाजी से काफी ही जौहर दिखाने के लिए जाने जाते हैं। इसीलिए दोस्तों अब उन्हें एक बार फिर से तीसरे टी ट्वेंटी यानी आखिरी मुकाबला के लिए भारतीय टीमों में मौका दिया गया है। तो वहीं इसके बाद नंबर नौ पर तीसरे टी बीस के लिए भारतीय टीमों में मौका दिया गया है। ट्वेंटी मैचों के लिए हर्षित राणा को शानदार मौका दिया गया है, क्योंकि दोस्तों टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर इन युवाओं के ऊपर काफी नजरें अब तक बनाए हुए थे, लेकिन अब तीसरे टी ट्वेंटी मुकाबलों में हर्षित राणा अपनी गेंदबाजी से शिरकत करते दिखाई देने वाले हैं, क्योंकि दोस्तों हर्षित राणा का परफॉर्मेंस टी ट्वेंटी मैचों में काफी ही बेहतरीन है, जबकि इसके बाद नंबर 10 पर तीसरे मुकाबला के लिए रवि बिश्नोई को ही मौका दिया गया है, क्योंकि दोस्तों रवि बिश्नोई का प्रदर्शन बांग्लादेशी बल्लेबाज हो या गेंदबाज उनके खिलाफ काफी ही बेहतरीन देखने को मिलता है। तो ऐसे में रवि बिश्नोई से अब उम्मीद जरूर होगा कि वह तीसरे यानी आखिरी मुकाबले में बेहतरीन स्पिन गेंदबाजी का नजारा पेश करें। जबकि दोस्तों नंबर 11 पर तीसरे टी ट्वेंटी के लिए मयंक यादव को ही मौका दिया गया है, क्योंकि दोस्तों मयंक यादव इस फॉर्मेट मुकाबला के नजरिया से एक रफ्तार किंग तेज गेंदबाज बन चुके हैं। इसीलिए दोस्तों टीम सिलेक्टर अजीत आगरकर अब आखिरी मुकाबले के लिए तेज तराक गेंदबाज मयंक यादव को ही शामिल किए हैं।